Hello and welcome to poonam's kitchen. आज की recipe है chocolate cake. ये eggless chocolate cake है, इसे बनाया है बिना अंडे के। ये केक बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है harsheys का चॉकलेट सिरप। chocolate cake बनाने के लिए मैंने लिया है एक चम्मच बटर, उसमें डाल दिया है हाफ कप ऑयल। अब डाल दी है थ्री फोर्थ कप चीनी। अब डाल दी है थ्री फोर्थ कप दही। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब उसमें डाला है harsheys का चॉकलेट सिरप। harsheys का चॉकलेट सिरप दस रुपए में मिल जाता है। थोड़ा डाला है वनीला एसेंस। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। उसमें डाल दिया है एक कप मैदा, दो चम्मच डाला है cocoa powder, वन टीस्पून डाला है बेकिंग पाउडर, हाफ टी स्पून डाला है बेकिंग सोडा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। ये chocolate cake का बैटर रेडी है। अब इसे डालना है केक टिन में। केक टिन को ऑयल से ग्रीस कर लेना है। अंदर बटर पेपर या सिल्वर पेपर लगाना है। अब उसमें डाल देना है ये केक का बैटर। हल्का सा टैप करना है। एक पैन को पाँच मिनट पहले प्री हीट करना है। अब उसमें स्टैंड रखकर रख देना है ये केक टिन। अब इसे ढक्कन लगाकर 40 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर रखना है। 40 मिनट्स बाद आप देख सकते हैं केक पूरी तरह से तैयार है। अब इसे पूरी तरह से ठंडा होने देना है। ये रेडी है chocolate cake. ये basic chocolate cake रेडी हो गया है। चीनी में गर्म पानी मिलाकर इस तरह से मीठा पानी बनाना है। अब इसके ऊपर डाल देना है थोड़ा सा शुगर सिरप।
अब ऊपर से डाल देना है harsheys का चॉकलेट सिरप। आप इसके लेयर्स काट कर cream भी लगा सकते हैं। मैंने सिर्फ ऊपर से ही डाला है, लेयर्स कट नहीं किए हैं। अब इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। ये मैंने बादाम काट के रख दी है। अब उसे लगा देना है केक के ऊपर। मैंने इस तरह से बीच में लगाई है और साइड में लगा दी है। आप देख सकते हैं केक कितना प्यारा बना है। केक देखने में भी सुंदर लग रहा है और खाने में भी बहुत ही यमी है। ये है eggless chocolate cake. इसे मैंने बनाया है बिना अंडे के, बिना ओवन के, बिना cream के। बिना cream के ये केक बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये है eggless chocolate cake.